Mumbai के St Joseph Boarding School में 22 बच्चे कोरोना पॉजिटिव, बीएमसी ने किया सील। मुंबई के Agripada इलाके में स्थित St Joseph Boarding School में अब तक कुल 22 बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। जानकारी के मुताबिक अब तक कुल पचानवे लोगों का परीक्षण किया गया, जिनमें से 22 स्टूडेंट कोरोना वायरस की चपेट में हैं। देश भर में जहां कोरोना की रफ्तार थमती हुई नजर आ रही थी, वहीं अचानक केरल और महाराष्ट्र में बढ़ते मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। गुरुवार को मुंबई के St Joseph Boarding School के 15 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं सात अन्य भी वायरस की चपेट में हैं, जिन्हें मुंबई के नायर अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। वहीं 12 साल से उम्र के बच्चों को Richardson and Cruddas hospital में इलाज के लिए दाखिल करवाया गया है। अनाथ आश्रम में कोरोना मरीजों के मामले सामने आने पर वहां एक कैंप का आयोजन किया गया था, जहां पर पचानवे लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया था, जिनमें से 22 लोग का कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। नायर अस्पताल के डीन डॉक्टर रमेश भारमल ने बताया कि भर्ती किए गए बच्चों को कोरोना के हल्के लक्षण हैं, जिनका इलाज किया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक 22 लोगों में से 11 लोग ऐसे हैं जो 12 से 18 साल के बीच की उम्र वाले हैं। इन सभी लोगों को Richardson and Cruddas अस्पताल में शिफ्ट किया गया है। इनके अलावा सात वयस्कों को भी इसी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। बीएमसी ने एहतियातन स्कूल की इमारत को सील कर दिया है।